Hello everyone, welcome back to my channel stylish fashion world. कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब बहुत ही खैरियत से होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप इजीली ब्लाउज़ में पैडेड pad kaise लगा सकते हैं, चाहे किस भी साइज़ का pad हो, आप उसे बहुत ही आसानी से लगा लेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिएगा। ऐसी ही आ, वीडियो आप लोग के लिए मैं लाती रहती हूँ। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो ये pad लिया है वो मैंने लिया है थर्टी टू साइज़ का। आपका जितना भी ब्लाउज़ का साइज़ है उसी अकॉर्डिंग आप आ, ये कप लीजिए। आप इसको कप भी बोलते हैं, इसको pad भी बोलते हैं। तो बस इस तरह से टेन इंच पे आपको मार्क करना है, जैसे कि जहाँ पे हम ब्लाउज़ का टक्स लगाते हैं। और ये ब्लाउज़ आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे प्रिंसेस कट बनाया है और इसका भी वीडियो चैनल पे अपलोड है, तो आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको सेंटर में मार्क कर लेना है, इस तरह से सीधे की साइड में। और इस तरह से करते हुए आपको यहाँ पे जहाँ पे आपने टेन इंच पे मार्क लगाया है वहाँ पे इस तरह से पिन से मैं इसको सिक्योर कर दूँगी ताकि इधर उधर खिसके ना। अगर आप भी बिगनर हैं तो ये आपके लिए ट्रिक है। आप इसको पिन से या फिर अगर आपके पास पिन नहीं है तो सुई धागा की हेल्प से इसको टाक लीजिए, टाका लगा लीजिए और उसके बाद फिर आप मशीन से इस पर सिलन लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे से लग जाएगा। तो यहाँ पे मैं नीचे के साइड पे एक सीधी सिलाई लगाऊंगी, जहाँ पे मैंने मार्क किया है वहाँ से लेके नीचे तक मैं एक सीधी सिलाई लगाऊंगी। और आप चाहें तो पूरे राउंड में लगा सकते हैं, बट यहाँ पे मैं पूरे राउंड में नहीं लगा सकती हूँ। क्या होता है ना, कभी-कभी जब हम पूरे राउंड में सिलाई लगा लेते हैं तो पहनने के बाद ना फिर इधर उधर मतलब उसको हम खिसका नहीं सकते, एडजस्ट नहीं कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो इस तरह से एक सिलाई लगा देंगे और ऊपर ऐसे छोड़ देंगे तो कप अपनी जगह से खिसकेगा भी नहीं। और इसको आप पहनने के बाद में अगर आपको लगता है कि हाँ एडजस्ट करने की ज़रूरत है तो आप उसको इजली एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने ब्लाउज का जो हमारा मेन फैब्रिक था अटैच कर लिया है। इस तरह से इसका कुछ लुक आता है, आप देख सकते हैं। और देखा आपने, दो मिनट भी नहीं लगा होगा, ईज़िली मैंने आपको अटैच करके ब्लाउज़ में ये कप बता दिया। तो देखिए इस तरह से पूरे ब्लाउज़ पे मैं सिलन लगा दूंगी और उसके बाद जैसे हम ब्लाउज़ रेडी करते हैं उसी तरह से आपको ब्लाउज़ रेडी कर लेना है। सो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take.